हेलो, स्वागत है आप सभी का The Minus Plus पे। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे BPSC TRE शिक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में, ठीक है। इससे पहले इस चैनल पर केवल मैथमेटिक्स की क्लास आती थी, ठीक है, केवल मैथ से रिलेटेड वीडियो। अब इस चैनल पे मैथ के साथ साथ साइंस की भी क्लास आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। जो इससे पहले मैथ का क्लास कर चुके हैं उनको पता है कि जो बेसिक मैथ सीरीज था उस, उसका नोट्स भी मैंने अवेलेबल करवाया था। नोट्स पेड होता है और साइंस का भी नोट्स हम अवेलेबल करवाएंगे आप लोगों को, वो भी पेड होगा। और नोट्स जो भी लेना चाहेंगे वो व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करेंगे, व्हाट्सअप का नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। जो भी शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं BPSC TRE, चाहे वो 1 से 5 हो या 6 से 8 या नाइन्थ टेंथ क्लास के लिए अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं, और जिनके भी सिलेबस में साइंस आता है, देखिए 1 से 5 में इसमें साइंस आता है, 6 टू 8 में साइंस तो आता ही है जनरल पेपर में, और जिसका सब्जेक्ट साइंस है उसमें तो लगभग 40-50 क्वेश्चन साइंस के आएंगे, ठीक है। नाइन्थ टेंथ में जिसका साइंस है उसको तो बहुत सारे क्वेश्चंस, लगभग 80 क्वेश्चन साइंस से आएंगे, और जिसका नहीं है 10-15 क्वेश्चन साइंस से आएंगे ही आएंगे, ठीक है। आप लोगों ने अगर सिलेबस देख लिया होगा तो, नहीं देखा है तो पहले सिलेबस देखिए, उसके बाद उस हिसाब से तैयारी शुरू करिए। तो शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए जो साइंस है अगर वो आपको चाहिए तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, दोस्तों में शेयर भी कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। अब चलिए आज हम लोग इसमें करेंगे, देखिए NCERT का साइंस करेंगे, NCERT का साइंस करेंगे, ठीक है। और क्लास 6 से लेकर क्लास 10th तक का साइंस हम लोग कवर करेंगे। आज के वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे कक्षा 6 का जो विज्ञान है वो, और उसका पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। इससे पहले केवल मैं मैथ से रिलेटेड वीडियो बनाता था, ये पहला वीडियो है जो साइंस से रिलेटेड है, तो आप लोग देख करके कमेंट कर कमेंट करिएगा कि किस तरह से है और इसमें क्या इम्प्रूवमेंट हो सकती है, किस तरह से इसको और बेहतर बनाया जा सकता है कंटेंट को, इस बारे में आप लोग चाहें तो कमेंट कर सकते हैं, हम उसको देख के उस पर अमल करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला जो चैप्टर है हमारा साइंस का वो है भोजन कहाँ से आता है, ठीक है, भोजन कहाँ से आता है। तो इस चैप्टर को हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि सजीवों को जीवित रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है। जो भी सजीव हैं, चाहे पेड़ पौधा हो या मनुष्य हो या जीव जंतु कोई भी हो, कीड़े मकोड़े कुछ भी हो, उनको जिंदा रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है। और भोजन से जो है जीवों को किस चीज़ की प्राप्ति होती है, तो ऊर्जा मिलता है। भोजन से जीवों को क्या मिलता है, ऊर्जा मिलता है। यहाँ पर कुछ सजीव के फोटो दिए गए हैं, ठीक है। और सजीव को भोजन करने से किस चीज़ की प्राप्ति होती है, तो ऊर्जा की प्राप्ति होती है, ठीक है। ये हो गया पहली बात। अब इसमें देखिए ये 6 क्लास का पहला चैप्टर है और कक्षा 6 का जब विज्ञान पढ़ रहे हैं तो इसमें बड़ी-बड़ी बातें तो नहीं होंगी, सिंपल सिंपल चीज़ें हैं, लेकिन ध्यान में रखने वाली चीज़ें हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब इस चीज़ को अगर देखें, इसको हटा देते हैं हम यहाँ से।
ठीक, अब देखिए पेड़ पौधा ये भी सजीव है, ठीक है। पेड़ पौधा क्या है? सजीव है, और ये भी भोजन, इन्हें भी भोजन की आवश्यकता होगी। तो ये अपना भोजन कैसे तैयार करते हैं और अपना भोजन कैसे करते हैं, इस पे पहले हम लोग बात करते हैं। सबसे पहली बात, पेड़ पौधा जो है वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, खुद से बनाते हैं, और खुद से बनाने के कारण ही इनको स्वपोषी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वपोषी कहा जाता है। पेड़ पौधे स्वपोषी होते हैं, अर्थात वो अपना भोजन खुद बनाते हैं, स्वयं बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? पौधे का जो आप देख रहे हैं पत्ता जो होता है वो हरे रंग का होता है। हरा रंग का जो होता है वो क्यों होता है? क्योंकि उसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, क्लोरोफिल उपस्थित होता है, क्लोरोफिल उपस्थित होता है, जिस वजह से पौधे जो है उनकी जो पत्तियां हैं वो हरे रंग की दिखाई देती है, ठीक है। ये एक बात हो गई। दूसरी बात, पौधे जो है अपना भोजन कब बनाते हैं? तो पौधे अपना भोजन बनाते हैं दिन के समय में। कब बनाते हैं? दिन के समय में, ठीक है। पौधे अपना भोजन बनाते हैं दिन के समय में। दिन के समय में क्यों बनाते हैं? क्योंकि दिन के समय में सूर्य निकला हुआ होता है और पौधे को भोजन बनाने के लिए सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है, ठीक है। इसलिए पौधे अपना भोजन दिन के समय में बनाते हैं। क्लोरोफिल उसमें मौजूद होता है पेड़ पौधों में। तो सूरज के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में पौधे क्या करते हैं? तो यहाँ पर देखिएगा, पौधे जड़ के द्वारा जमीन से जल लेकर, जल के साथ साथ खनिज लवण लेकर, जड़ के द्वारा क्या करता है? खनिज लवण और जल लेकर और सूर्य से सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल उसमें खुद ब खुद मौजूद होता है और भोजन अपना बना लेता है पेड़ पौधा, ठीक है। पेड़ पौधा क्या करता है? अपना भोजन खुद बना लेता है। और यह जो प्रक्रिया है इसको प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण, पौधे जो अपना भोजन बनाते हैं ये किस विधि द्वारा? प्रकाश संश्लेषण विधि द्वारा, ठीक है। फोटोसिंथेसिस जो है उसके द्वारा पौधे अपना भोजन खुद ब खुद तैयार करते हैं। कब तैयार करते हैं? तो दिन के समय में तैयार करते हैं। पौधे को अपना भोजन बनाने के लिए किन सभी चीज़ों की आवश्यकता होती है? एक तो दिन होना चाहिए। क्यों दिन होना चाहिए? क्योंकि सूरज का प्रकाश उस पर पड़े, क्लोरोफिल उसमें मौजूद होता है, ठीक है। तो पेड़ पौधों को अपना भोजन बनाने के लिए दिन के समय में यानी कि सूरज का प्रकाश चाहिए, क्लोरोफिल चाहिए, पानी चाहिए, खनिज लवण चाहिए और पौधे अपना भोजन खुद ब खुद तैयार कर लेते हैं, ठीक है। और ये जो प्रक्रिया है ये प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। तो इसमें आपको याद ये रखना है कि पूछे, अगर पूछा जाए कि पौधे अपना भोजन कब बनाते हैं, दिन में कि रात में, तो दिन में।
भोजन बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है? सूरज के प्रकाश की, क्लोरोफिल की और धरती से जल एवं खनिज लवण। खनिज लवण, जल, क्लोरोफिल, सूरज का प्रकाश, ये सारी चीज़ें उनको चाहिए भोजन बनाने के लिए। और वो जो भोजन जो बनाता है, ये जो प्रक्रिया है, ये क्या कहलाती है? तो ये प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण। अब चलिए मनुष्य पर चलते हैं कि मनुष्य के बारे में क्या कहा गया है। मनुष्य यानी कि मानव, हम और आप, ठीक है। देखिए मनुष्य अपना भोजन कैसे करते हैं। अध्याय का नाम है कि भोजन कहाँ से आता है। तो भोजन देखिए मनुष्य क्या खाता है? फल खाता है, अनाज, सब्जियां, चिकन, अंडा, यानी कि जंतुओं से उत्पादित चीजें और पेड़ पौधों से उत्पादित चीजें, दोनों चीजें मानव क्या करता है, वो भोजन के रूप में खाता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कुछ जानवर हैं, जैसे ये गाय है, कुछ पशु है, जैसे ये गाय है। गाय क्या खाती है? तो गाय घास खाती है, ठीक है। जो पेड़ पौधों से उत्पादित चीजें खाता है उनको शाकाहारी कहा जाता है। तो गाय क्या है अपना? गाय जो है वो शाकाहारी है। क्यों है शाकाहारी? क्योंकि ये पेड़ पौधों से उत्पादित चीजों को भोजन के रूप में खाता है, इसलिए ये शाकाहारी है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये शेर है, शेर, बाघ, ये जो ऐसे जानवर होते हैं जो केवल अन्य जीव जंतुओं को खाते हैं, वह मांसाहारी कहलाते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको हम दिखा देते हैं कुछ तस्वीर, जैसे देखिए कार्निवोरस, जैसे देखिए यहाँ पे सांप है, सांप क्या खाता है? तो वो मेढक खाता है। मेढक खाता है मतलब अन्य जीव जंतुओं को खाता है, तो मेढक खाता है तो ये क्या हो गया? मांसाहारी। बाघ जो है ये बकरी, अन्य जीव जंतुओं को, बकरी, हिरन, कुत्ता, इन सभी चीज़ों को ये अपने भोजन के रूप में खाता है, तो ये मांसाहारी हो गया। जैसे जिराफ है तो ये पेड़ पौधों की जो पत्तियां हैं वो खाता है, घास खाता है, तो ये हो गया शाकाहारी। जिराफ हो गया, जेबरा हो गया, ये भी घास खाता है, ठीक है। ओमनीवोरस कुछ ऐसे पशु पक्षी हैं जो अन्य जीव जंतुओं को और पेड़ पौधों से निर्मित चीज़ों को भी खाता है। जैसे यहाँ पे भालू हो गया, यहाँ पे मुर्गी है। मुर्गी जो है ये क्या खाती है? तो छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों को और अनाज, दाना भी, गेहूं का दाना, चावल का दाना, ये सभी चीज़ें भी मुर्गियां खाती है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कौन सा जीव कौन से प्रकार का भोजन करता है, उसके बारे में ये अध्याय है, ठीक है। अब देखिए इसको अगर हम यहाँ पर भोजन करने के आधार पर अगर जीव जंतुओं को बांटे तो तीन भागों में बांट सकते हैं। कुछ ऐसे जीव जंतु होंगे जो केवल पेड़ पौधों से उत्पादित चीजें खाते होंगे, केवल पादप उत्पाद जो खाता है उसको शाकाहारी कहते हैं, ठीक है, शाकाहारी। जैसे गाय घास भूसा खाती है, बकरी, ठीक है, ये भी घास खाती है, हिरन, ठीक है, खरगोश, ये जो चीज, ये जो जीव जंतु है ये केवल पादप उत्पाद चीजें खाती है और इसलिए ये शाकाहारी की कैटेगरी में आ जाता है। मांसाहारी, मांसाहारी जो है जो केवल अन्य जीव जंतुओं को खाते हैं वो मांसाहारी, जो अन्य जीव जंतुओं का मांस खाता है, मांस पर निर्भर है, वो मांसाहारी कहलाएंगे। जैसे बाघ हो गया, ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शेर हो गया, चीता हो गया, ये जो जीव हैं, यहाँ पे मुर्गी दिया गया है, मुर्गी या मुर्गा जो भी बोले इसको, ये जो है ये सर्वाहारी की कैटेगरी में आएगा क्योंकि छोटे कीड़े मकोड़ों को भी खाता है और अनाज भी खाता है। बकरी जो है ये शाकाहारी की कैटेगरी में आ जाएगा, केवल घास भूसा खाती है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कौन से जीव कौन किस प्रकार का भोजन करते हैं, याद रखने वाला इसमें कुछ वैसा बात है नहीं, जब भी होगा तो हम आपको बता देंगे। जो पादप उत्पाद एवं अन्य जीव जंतुओं को खाता है, मतलब जो सब कुछ खाता है, पेड़ पौधों से जो उत्पादित चीज़ें वो भी और अन्य जीव जंतुओं को भी, सब चीज़ें, तो वो सर्वाहारी की कैटेगरी में आ जाता है। सर्वाहारी की कैटेगरी में मनुष्य भी आएगा, मनुष्य जो है पेड़ पौधों से उत्पादित चीज़ें भी खाता है और अन्य जीव जंतुओं को भी खाता है। तिलचट्टा आएगा, तिलचट्टा क्या है? ये सर्वाहारी है। भालू क्या है? ये सर्वाहारी है, ठीक है। तो इस तरह चीज़ें हैं जो सर्वाहारी है। आप खुद से भी सोच सकते हैं कौन सा जीव सर्वाहारी है, कौन सा मांसाहारी है, कौन सा शाकाहारी है। और इस चैप्टर में एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आप देख सकते हो, जो चार ये वर्ड है जो इम्पोर्टेंट वर्ड है जो दिए हैं, जैसे जर्मिनेटेड सीड, इसका मतलब होता है अंकुरित बीज, ठीक है। हर्बीवोरस मतलब शाकाहारी, कार्निवोरस, यहाँ पर के नहीं होगा, यहाँ पर सी होगा, एक सेकंड इसको हम सही कर देते हैं, सी होगा यहाँ पे, ठीक है, C A R N I carnivorous, ये यहाँ पर आप लोग सही कर लोगे, कार्निवोरस, ठीक है। और ओमनीवोरस मतलब सर्वाहारी। तो ये चीज़ें हैं जो आपको ये आप देख सकते हो। जैसे आप मान के चलिए अभी सिक्स क्लास छठी छठा का जो साइंस है वहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, तो इन चीज़ों को अगर छोड़ दे तो वो अच्छी बात नहीं है, इनको करते जाएंगे, चार पांच वर्ड एक चैप्टर में होगा उसको करते जाएंगे, ठीक है। अगला जो चैप्टर है हमारा वो है भोजन में क्या-क्या आता है, भोजन में क्या-क्या आता है। इस चैप्टर को आप लोग ध्यान से देखेंगे, यहाँ पर हम स्टार लगाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चंस भी बहुत पूछे जाते हैं। तो हमारे भोजन में क्या आता है, तो हमारे भोजन में पोषक तत्व रहते हैं, और पोषक तत्व कहा किसको जाता है वो यहाँ पर आप देख लो। पोषक तत्व जो है, पोषक तत्व, अब यहाँ पे देखिए हमारे शरीर की वृद्धि, ध्यान दीजिएगा, हमारे शरीर की वृद्धि, विकास एवं स्वस्थ रहने के लिए जिन आवश्यक अवयवों जिन आवश्यक अवयवों की आवश्यकता है, जिन अवयवों की आवश्यकता है उनको पोषक तत्व कहते हैं। ध्यान से सुनिएगा कि हमारे शरीर की वृद्धि के लिए, विकास के लिए और स्वस्थ रहने के लिए जिन चीज़ों की आवश्यकता है वो पोषक तत्व कहलाते हैं। जैसे अगर हम बात करें कि कौन-कौन है जो पोषक तत्व है, जैसे देखिए कार्बोहाइड्रेट ये पोषक तत्व है, और उसके बाद यहाँ पर देखिए जो वसा है वो पोषक तत्व है, प्रोटीन जो है पोषक तत्व है, विटामिन जो है पोषक तत्व है, खनिज लवण पोषक तत्व है, रेशा जो है वो पोषक तत्व नहीं है लेकिन हमारे शरीर के लिए बहुत ही उपयोगी है और इसका क्या काम है हम आपको बताएंगे। पानी का क्या काम है ये भी हम आपको बताएंगे, सभी चीज़ों का काम बताएंगे, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, खनिज, सभी चीज़ों का बारी-बारी से हम आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि किन चीज़ों में ये पाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं कार्बोहाइड्रेट से। तो कार्बोहाइड्रेट का काम क्या है? कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर को, ठीक है, शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। शरीर को क्या प्रदान करता है? ऊर्जा। शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। कौन प्रदान करता है ऊर्जा? कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट पाया किन सभी चीज़ों में जाता है? गेहूं में, चावल में, बाजरा में, मक्का में, शकरकंद में, गन्ना में, आलू में, पपीता में, आम में क्या पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट का काम क्या है हमारे शरीर में? शरीर को ऊर्जा प्रदान करना, ठीक है। अब चलिए देखते हैं वसा को। किसको? वसा को। वसा का काम क्या है हमारे शरीर में? वसा का काम है कि वसा हमारे शरीर को ऊर्जा देता है। वसा भी ऊर्जा देता है और कार्बोहाइड्रेट भी ऊर्जा देता है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि कार्बोहाइड्रेट की तुलना में वसा हमारे शरीर को ज़्यादा ऊर्जा ऊर्जा प्रदान करता है। अब देखिए, कार्बोहाइड्रेट भी ऊर्जा देता है, वसा भी ऊर्जा देता है, लेकिन ज़्यादा ऊर्जा कौन देता है? तो वसा, यानी कि फैट। फैट जो है ये हमारे शरीर को अधिक मात्रा में ऊर्जा देता है, ठीक है। लेकिन इसका ये कतई मतलब नहीं है कि आप कार्बोहाइड्रेट छोड़ के वसा का अधिक सेवन करें तो आपके सेहत के लिए अच्छा होगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। इसके बारे में हम आगे भी चर्चा करेंगे। फिलहाल ये देखिए कि कार्बोहाइड्रेट जो है वो भी ऊर्जा देता है, वसा जो है वो भी ऊर्जा देता है। कार्बोहाइड्रेट की तुलना में वसा ज़्यादा ऊर्जा देता है, ठीक है। और वसा किन सभी चीज़ों में पाया जाता है उसको देखिए। तो वसा देखिए, सूरजमुखी के तेल में, नारियल तेल, सरसों तेल, सोयाबीन का तेल, मूंगफली, तिल और गिरी, ये सभी जो है वो वसा के स्रोत हैं। ये भी आपको ध्यान में रखना, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि किन चीज़ों में ये पाया जाता है, ठीक है। वसा के बाद अगर बात करें प्रोटीन की, तो प्रोटीन के बारे में देखिए, प्रोटीन का काम क्या है? शरीर की वृद्धि, ठीक है, एवं स्वस्थ रहने के लिए, शरीर की वृद्धि के लिए और शरीर को स्वस्थ रखने के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है। शरीर की वृद्धि के लिए और स्वस्थ रहने के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है। प्रोटीन किन चीज़ों में पाया जाता है? तो प्रोटीन के दो प्रकार के स्रोत हैं, एक है पादप स्रोत और एक है जंतु से उत्पादित। तो पादप यानी पेड़ पौधों से क्या मिलता है? चना, चना में पाया जाता है प्रोटीन, मूंग में पाया जाता है प्रोटीन, तुअर में प्रोटीन पाया जाता है, राजमा में भी, सोयाबीन में, सोयाबीन के साथ मटर में, ठीक है। तो ये हो गया पादप से प्रोटीन के स्रोत। और जंतु स्रोत देख लीजिए प्रोटीन का, तो मछली में प्रोटीन पाया जाता है, दूध में पाया जाता है, मांस में भी पाया जाता है, पनीर में भी पाया जाता है और अंडा में भी पाया जाता है। क्या पाया जाता है? प्रोटीन। और प्रोटीन का काम क्या? हमारे शरीर की वृद्धि और शरीर को स्वस्थ रखने में ये मदद करता है। अब आते हैं विटामिन पे। विटामिन का काम क्या है वो देखिए। विटामिन का काम है, विटामिन का काम है हमारे शरीर को रोगों से रक्षा करता है। विटामिन क्या करता है? हमारे शरीर को बीमारियों से बचाता है। किन चीज़ों से बचाता है? बीमारियों से। कौन बचाता है? तो विटामिन। तो विटामिन तो कई प्रकार के होते हैं। विटामिन जो होते हैं वो कई प्रकार, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K, तो बहुत प्रकार के विटामिन है। तो सबका काम अलग-अलग होगा। तो किसका कौन सा काम है ये आगे बताएंगे। अभी सभी विटामिन के स्रोत बताते हैं कि किन चीज़ों में कौन सा विटामिन पाया जाता है। तो विटामिन ए की अगर बात करें तो विटामिन ए किन चीज़ों में पाया जाता है? तो गाजर में, पपीता में, आम में, दूध में, मछली के तेल में, ठीक है, इन सभी चीज़ों में विटामिन ए पाया जाता है। विटामिन बी की अगर बात करें तो विटामिन बी पाया जाता है गेहूं में, चावल में, यकृत में, ठीक है, यकृत में क्या पाया जाता है? Vitamin B. ये याद रखने वाली चीजें हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। विटामिन सी किन चीजों में पाया जाता है? तो विटामिन सी पाया जाता है संतरा में, टमाटर में, आंवला में, मिर्च में, नींबू में, अमरूद में। क्या पाया जाता है? Vitamin C. काम क्या है इसका ये आगे बताएंगे। पहले आप यहाँ पर देखिए कि किन चीज़ों में कौन सा विटामिन पाया जाता है। विटामिन डी की अगर बात करें तो ये पाया जाता है दूध में, मक्खन में, मछली में, अंडा में, यकृत में, ठीक है। इसके नोट्स अगर जिनको भी चाहिए साइंस से रिलेटेड नोट्स, वो डिस्क्रिप्शन में है, व्हाट्सअप नंबर, वहाँ पर मैसेज करके आप नोट्स ले सकते हो। नोट्स पेड होगा, नोट्स के लिए पे करना होगा।
ठीक है, तो व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। खनिज लवण देखिए, खनिज लवण की आवश्यकता क्या है हमारे शरीर में, तो यहाँ पे लिखा हुआ है हमारे शरीर को खनिज लवण की आवश्यकता अल्प मात्रा में होती है। मतलब हमारे शरीर को खनिज लवण थोड़ी-थोड़ी मात्रा में चाहिए। यह क्यों जरूरी है? यह उचित विकास एवं अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? उचित विकास के लिए और अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। जैसे अब यहाँ पर देखिए, जैसे लोह तत्व है यानी कि आयरन, ये किन चीज़ों में पाया जाता है? पालक में, मेथी में, केला में। ठीक है, क्या पाया जाता है? लोह तत्व। कैल्शियम की अगर बात करें, कैल्शियम किन चीज़ों में पाया जाता है? तो कैल्शियम दूध में पाया जाता है। और फास्फोरस और कैल्शियम की बात करें तो मछली में, अंडा में क्या पाया जाता है? फास्फोरस और कैल्शियम। सोडियम और पोटेशियम की बात करें तो ये किस में पाया जाता है? नमक में। ठीक है, नमक में, नमक में पाया जाता है। तो हमारे शरीर को आवश्यकता होता है जैसे लोह तत्व आयरन की, ये ये खनिज लवण है लोह तत्व। क्यों आवश्यकता होता है? उचित विकास और अच्छे स्वास्थ्य के लिए। कैल्शियम, कैल्शियम हमारे हड्डियों के लिए और दांत के लिए आवश्यक होता है। ये भी हम आगे बताएंगे कि क्यों आवश्यकता होती है कि हड्डियों के लिए, दांत के लिए, सभी चीज़ें। अभी तो स्रोत बता रहे हैं ना, फास्फोरस यहाँ पे लिखा हुआ है, कैल्शियम लिखा हुआ है, पोटेशियम लिखा हुआ है, सोडियम लिखा हुआ है, लोह तत्व लिखा हुआ है। तो ये है खनिज लवण जिनकी हमारे शरीर को आवश्यकता होती है। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं रेशा की। तो रेशा देखिए पोषक तत्व नहीं है, रेशा हमारे शरीर को कोई पोषण प्रदान नहीं करता है, लेकिन फिर भी यह हमारे शरीर के लिए बहुत ही उपयोगी है। क्यों है उपयोगी? रेशा हमारे शरीर से बिना पचे भोजन को बाहर निकालने में सहायता प्रदान करता है। क्या प्रदान करता है? सहायता प्रदान करता है। किन चीज़ों के लिए? बिना पचे भोजन को शरीर से बाहर निकालने के लिए। क्या? रेशा, रेशा यानी कि फाइबर। ठीक है, ओह हाँ ठीक। अब देखिए यहाँ पे स्रोत इसके क्या है? अंकुरित जो अन्न है, जैसे मूंग और चना को आप अगर रात को पानी में भिगो कर कपड़ा में लपेट कर रख दें तो सुबह देखेंगे कि उसमें अंकुर उत्पन्न हो जाता है और वो जब आप खाओगे तो वो रेशा का अच्छा स्रोत है। अन्न का चोकर, जैसे अन्न, जैसे आटा है, आटा को रोटी बनाने से पहले चाला जाता है, चालने के पश्चात उसमें से जो निकाल दिया जाता है उसको चोकर बोलते हैं, और उसमें भी क्या पाया जाता है? तो उसमें फाइबर पाया जाता है। दाल में पाया जाता है, आलू में, ताजे फल में और सब्जियां में क्या पाया जाता है? तो रेशा। ठीक है, अब जल को देख लीजिए। जल जो है जल भोजन में उपस्थित पोषक तत्व के अवशोषण तथा अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने में सहायता करता है। अब देखिए, जो भोजन हम करते हैं, ठीक है, भोजन करते हैं, भोजन हमने खा लिया, खाने के पश्चात उसमें जो पोषक तत्व है, शरीर क्या करता है, उसको अवशोषित करता है। क्या करता है? पोषक तत्वों को अवशोषित करेगा तभी तो शरीर का विकास होगा, वृद्धि होगी और बीमारियों से लड़ेंगे। मतलब जो भी पोषक तत्व है शरीर उसको खींच लेगा, अवशोषित कर लेगा। तो अवशोषित करने के लिए जो सहायता प्रदान करता है उसका नाम क्या है? जल। पानी जो है वो अवशोषित करने में सहायता करता है। पानी बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, जल ही जीवन है। देख, समझ गए। अब देखिए, अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने में भी सहायता करता है। जो चीजें बेकार हैं हमारे शरीर में, उनको शरीर से बाहर निकालने में भी पानी जो है इम्पोर्टेंट है। तो पानी का काम क्या है? पोषक तत्वों को अवशोषित करने में मदद करता है और अपशिष्ट जो पदार्थ है उसको बाहर निकालने में भी सहायता करता है। तो ये हो गया जल का काम। अब देखिए आहार के बारे में क्या लिखा हुआ है यहाँ पे कि आहार किसे कहते हैं। तो आहार कहते हैं कि पूरे दिन में हम जो कुछ भी खाते हैं आहार कहलाता है। पूरे दिन में हम जो कुछ भी खाते हैं वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है आहार, ठीक है। और आहार के बाद है संतुलित आहार। आहार तो हम मान के चलिए कुछ भी खा लिए आहार कहला गया, लेकिन संतुलित आहार क्या होता है? जिस आहार में सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में मौजूद हो उसे संतुलित आहार कहते हैं। सभी पोषक तत्व, सभी पोषक तत्व, ध्यान दीजिएगा, सभी पोषक तत्व मतलब ऐसा भोजन हो जिसमें कार्बोहाइड्रेट भी हो, ठीक है, प्रोटीन भी हो और विटामिन भी हो। ऐसा भोजन करें जिसमें प्रोटीन भी हो, विटामिन भी हो और उसके साथ साथ क्या हो, उसमें फाइबर यानी रेशा भी हो, उसके बाद जल तो होना ही चाहिए, वसा भी हो यानी कि फैट हो, सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में मौजूद हो जिस भोजन में, वो भोजन क्या कहलाएगा? संतुलित भोजन या संतुलित आहार कहलाएगा, ठीक है। सभी चीजें मौजूद होनी चाहिए। कुपोषण क्या है? कुपोषण, अगर किसी को संतुलित आहार ना मिले तो वह कुपोषण का शिकार हो जाता है। अगर कोई व्यक्ति लगातार संतुलित भोजन नहीं कर रहा है, संतुलित भोजन नहीं कर रहा है का मतलब है कि वो जो भोजन कर रहा है उसमें किसी चीज़ की कमी है। मान लीजिए उसके भोजन में प्रोटीन नहीं है या विटामिन नहीं है या वसा नहीं है, कुछ कुछ पोषक तत्व है जिनकी कमी है, ठीक है, तो वो आदमी रोग से ग्रसित हो जाएगा। और रोग कौन सा होगा? सूखा रोग। कुपोषण मतलब सूखा रोग। सूखा रोग को मरासमस रोग भी कहते हैं। सूखा रोग को क्या कहते हैं? मरासमस रोग। और यहाँ पर जो आप फोटो देख रहे हैं ये मरासमस रोग से ग्रसित बच्चा है, जिसमें देखिए छाती की जो हड्डी है छाती की जो हड्डी है वो स्पष्ट दिखाई दे रही है, ठीक है, पैर जो है वो पतला हो गया है। तो इस प्रकार का होता है मरासमस रोग। क्यों होता है? कुपोषण से, ठीक है। अब एक रोग और है जिसका नाम है क्वासियोरकर रोग, क्वासियोरकर रोग। और ये रोग होता है प्रोटीन की कमी से। किस चीज़ की कमी से? अगर आपके भोजन में, अगर किसी बच्चे के भोजन में, ठीक है, अगर किसी बच्चे के भोजन में लगातार प्रोटीन की कमी हो, प्रोटीन की क्या हो, कमी हो, तो वो बच्चा किस रोग से ग्रसित हो जाएगा? क्वासियोरकर रोग से ग्रसित हो जाएगा। और इस रोग का जो लक्षण है वो क्या है कि पेट फूल जाता है। क्या होता है? पेट जो है, पेट फूल जाएगा, हाथ पैर भी फूल जाएगा, ठीक है, लेकिन छाती की हड्डी दिखाई देगी, चेहरे की हड्डी दिखाई देगी, लेकिन पेट फूला हुआ होगा, हाथ पैर फूला हुआ होगा। इस रोग का नाम क्या है? क्वासियोरकर रोग। और ये होता क्यों है? प्रोटीन की कमी से ये रोग हो जाता है, ठीक है। अब इसके बाद हम अगर देखें यहाँ पे अतिपोषण, अतिपोषण क्या होता है? देखिए अतिपोषण जो है वो क्या होता है? अतिपोषण, देखिए हम आपको एक उदाहरण से बताते हैं, एग्जाम्पल से, एक एग्जाम्पल से हम आपको ये बताते हैं कि क्या होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि कार्बोहाइड्रेट में ऊर्जा पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर को क्या देता है? ऊर्जा। और वसा जो है वो भी हमारे शरीर को ऊर्जा देता है। तो अगर ऐसा करें, और एक बात हम आपको और बताएं कि कार्बोहाइड्रेट की तुलना में वसा में, यहाँ पर वसा लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट। अब देखिए हम आपको बताएं कि वसा में ज़्यादा ऊर्जा मिलता है कार्बोहाइड्रेट की तुलना में। तो अगर कोई इंसान ये करे कि कार्बोहाइड्रेट खाना बंद कर दे और वसा जितना खा रहा था उससे उसकी मात्रा बढ़ा दे, वसा ज़्यादा खाना खाने लगे, क्योंकि वसा में उन्होंने अगर पढ़ ले कि वसा में ज़्यादा ऊर्जा मिलता है तो वसा ज़्यादा खाए और कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल ना खाए, ठीक है, तो वो सोचेगा कि हमें ज़्यादा ऊर्जा की प्राप्ति होगी। तो देखिए ऐसा नहीं है, आपको सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में चाहिए। कोई ऐसा नहीं कि आप अति कर लें, यानी कि कोई ऐसा नहीं कि आप ज़्यादा खा रहे हैं, वसा ज़्यादा खा रहे हैं तो ये अच्छा होगा आपके लिए, ऐसा नहीं है। अगर आप वसा ज़्यादा खा रहे हैं तो आप मोटापे का शिकार हो जाएंगे और ये भी बीमारी है, इससे बीमारियां बढ़ेंगी, ठीक है। तो अति पोषण का मतलब हुआ कि कोई ऐसा पोषक तत्व जो आप अधिक खा रहे हैं तो अति पोषण कहलाएगा, और ज़्यादा खाने के चक्कर में भी बीमारियां होंगी तो वो बीमारियां अतिपोषण कहलाएंगी, ठीक है। कोई ऐसा पोषक तत्व जो आप ज़्यादा खा रहे हैं, आपको लग रहा है कि उससे ऊर्जा की प्राप्ति हो रही है तो ज़्यादा खा लेते हैं, तो ऐसा नहीं है, उससे भी बीमारियां होती है।
अब है अभावजन्य रोग। देखिए, ज़्यादा तो नहीं खा सकते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि कम खा लें, हमको संतुलित चाहिए। संतुलित आहार मैंने बताया आपको कि जिसमें सभी मात्रा, सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में मौजूद हो, तो संतुलित भोजन की आवश्यकता होती है। अगर किसी चीज़ की कमी हो जाए, जैसे प्रोटीन की कमी अगर किसी बच्चे के भोजन में लगातार हो रहा है, तो आप देखें कि प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग हो गया था, क्वाशियोरकर रोग। तो कोई चीज़ ऐसा नहीं कि, कि सभी पोषक तत्व चाहिए, कोई पोषक तत्व ऐसा नहीं कि उसको लगातार गायब ही कर दे रहे हैं भोजन से तो नहीं होगा, उसमें बीमारियां हो जाएंगी। तो प्रोटीन अगर लगातार कम है तो क्वाशियोरकर रोग हो जाएगा। विटामिन की अगर लगातार कमी है आपके भोजन में तो आपको और बहुत सारी बीमारियां बढ़ेंगी। तो अभावजन्य रोग कहलाएंगे। अगर किसी पोषक तत्व के अभाव में, अभाव के कारण कोई रोग होता है तो वो अभावजन्य रोग कहलाता है। तो आपका जो भोजन है वो संतुलित होना चाहिए, ना किसी चीज़ की मात्रा ज़्यादा होना चाहिए, ना किसी चीज़ की मात्रा कम होनी चाहिए। अब बात करते हैं खमीर की। खमीर क्या है, आप देखेंगे कि जो बासी भोजन है, ठीक है, जो बासी भोजन है वो दुर्गंध करने लगता है। दुर्गंध करने का कारण ये है कि उसमें खमीर उत्पन्न हो जाता है, उसका किण्वन हो जाता है, खमीर उत्पन्न हो जाता है, इसलिए वो दुर्गंध करने लगता है, ठीक है। और गर्मी के समय में आप देखोगे कि भोजन जो है जल्दी दुर्गंध देने लगता है। क्यों? क्योंकि गर्मी के समय में किण्वन तेजी से होता है, ठीक है। तो बासी भोजन सेहत के लिए अच्छा नहीं है, बासी भोजन नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसका किण्वन हो जाता है। और ठंड के समय में आप देखोगे कि गर्मी की तुलना में ज़्यादा देर तक भोजन सुरक्षित रहता है, उससे बदबू नहीं आती है। तो मतलब ठंड के समय में किण्वन स्लो होता है, गर्मी में किण्वन फास्ट होता है, और किण्वन जो है हमारे सेहत के लिए अच्छा नहीं है, तो बासी भोजन करना उचित नहीं है। लेकिन कुछ ऐसे पकवान भी हैं, कुछ ऐसे पकवान हैं जिनमें किण्वन की, जिनमें किण्वन की, किण्वन की ज़रूरत होती है, जैसे जलेबी, जलेबी के साथ पुआ, पाव रोटी, इन सभी चीज़ों में किण्वन की आवश्यकता होती है। इसमें किण्वन होता है तभी ये चीज़ें बन पाती हैं, अन्यथा नहीं बन पाएंगी। तो कुछ स्थिति में किण्वन जो है, खमीर जो है वो अच्छा भी होता है, और कुछ ऐसी स्थिति है जिसमें वो ठीक नहीं होता है। अब हम बात करेंगे कि विटामिन और खनिज लवणों के अभाव के कारण होने वाले कुछ रोग, ठीक है। विटामिन और खनिज लवण के अभाव के कारण होने वाले रोग, तो जैसे विटामिन ए है, विटामिन ए है तो विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है? रतौंधी। और रतौंधी का लक्षण क्या है कि कमजोर दृष्टि, अंधेरे में कम दिखाई देना और कभी-कभी पूरी तरह से दिखाई नहीं देना, ठीक है। विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी? तो रतौंधी। और रतौंधी के ये लक्षण है कि अंधेरे में नहीं दिखाई देता है और कभी-कभी पूरी तरीके से दिखाई देना बंद कर देता है। विटामिन बी की कमी से कौन सा बीमारी होता है?
विटामिन बी की कमी से जो बीमारी होता है उसको बोलते हैं बेरी बेरी। क्या बोलते हैं उसको? बेरी बेरी बोलते हैं। और इसके लक्षण क्या है? दुर्बल पेशियां और काम करने की ऊर्जा में कमी। ठीक है, ये हो गया बेरी बेरी के, ये हो गया बेरी बेरी के लक्षण। ठीक है, अब देखिए विटामिन सी की अगर बात करें, विटामिन सी की, तो इसके कमी से स्कर्वी रोग होता है और इसका लक्षण क्या है? मसूड़ों से खून निकलना और घाव भरने में अधिक समय का लगना। ये आपको याद करना है, ये जो चार्ट है ना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद कर लेना है। विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? रिकेटस। और रिकेटस के लक्षण क्या है? अस्थियों का मुलायम होकर मुड़ जाना, ये रिकेटस के लक्षण है और ये होता है विटामिन डी की कमी से। कैल्शियम क्यों जरूरी है हमारे शरीर में? क्योंकि अगर कैल्शियम की कमी हो जाए तो जो हड्डियां हैं वो कमज़ोर हो जाएंगी और जो दांत है वो भी कमज़ोर हो जाएगा, उसका क्षय हो जाएगा। ठीक है, लक्षण क्या है? कमज़ोर हड्डियां और दंत का क्षय। ठीक है, ये किसकी कमी से? कैल्शियम की कमी से। आयोडीन की कमी से कौन सा बीमारी होता है? घेंघा रोग होता है। और इसका लक्षण क्या है? गले की ग्रंथियां का फूल जाना, बच्चों में मानसिक विकृति। ठीक है, ये क्यों होता है? विटामिन की कमी से होता है। लोह तत्व की कमी से क्या होता है? लोह तत्व यानी कि आयरन की अगर कमी हो जाए तो अल्परक्तता यानी कि खून की कमी हो जाएगी आपके शरीर में, और इसके लक्षण क्या है? कमजोरी और रक्त की कमी। ठीक है, ये हो गए लक्षण। अब इसके बाद देखिए कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड है, जैसे पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट, प्रोटीन, यहाँ पे प्रोटीन लिखा हुआ है, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट वसा को फैट बोलते हैं, रतौंधी को बोलते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, बेरी बेरी को बेरी बेरी बोलते हैं, स्कर्वी को स्कर्वी बोलते हैं, रिकेटस को रिकेटस बोलते हैं, घेंघा को गोइटर बोलते हैं, अल्परक्तता खून की कमी को एनीमिया बोलते हैं, क्वासी यॉर्कर को क्वासी यॉर्कर बोलते हैं। ये वर्ड चाहें तो आप याद कर लें या नोट कर लें। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए, पता होना अच्छी बात है। ठीक है, आप शिक्षक बनने वाले हो, शिक्षक की तैयारी कर रहे हो, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब बात करें नोट्स की, तो नोट्स के लिए आपको व्हाट्सएप पर मैसेज करना होगा, नोट्स होगा पेड, उसके लिए पे करना होगा। व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, वहाँ पर आप मैसेज करके पूछ सकते हो कि नोट्स क्या है, कब मिलेगा, कितने में मिलेगा, तो ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी वहाँ पर। ऐसे ही देखिए आपको मैथ की क्लास भी आपको मिलेगी। मैथ तो बहुत पहले से इस चैनल पर आता, साइंस का ये पहला वीडियो है। अगर वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और दोस्तों में शेयर भी कर सकते हो। ठीक है, और साइंस मैंने पहली बार ट्राई किया है पढ़ाने का, बताने का। ठीक है, तो कैसा है, क्या कमी है, इसको आप देख करके बताएं। अगर कुछ इम्प्रूवमेंट की आवश्यकता है तो वो भी बता दें। और मिलते हैं अगले वीडियो में नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।